दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा दस के NCERT के विज्ञान किताब से अध्याय एक, रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण अभ्यास प्रश्न थ्री करने जा रहे हैं। अभ्यास प्रश्न थ्री क्या कह रहा है? लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? सही उत्तर पर निशान लगाइए। तो ये प्रश्न हमारा कह रहा है, लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर क्या होता है? इसमें चार विकल्प दिए गए, ए, बी, सी, डी। इन चारों विकल्प में कौन सही है और सही उत्तर पर निशान लगाना, सही उत्तर पर क्या लगाना है? सही का निशान लगाना है। तो ये चार विकल्प हमारे दिए गए हैं, तो चार विकल्प में कौन सा विकल्प सही है? तो पहला विकल्प कहता है हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है। दूसरा विकल्प कह रहा है क्लोरीन गैस एवं आयरन हाइड्रोक्साइड बनता है। तीसरा विकल्प कह रहा है कोई अपक्रिया नहीं होती है। और चौथा विकल्प डी है आयरन लवण एवं जल बनता है। तो हम इसको कैसे सही करेंगे, सही का निशान कैसे लगाएंगे? तो सबसे पहले क्या करेंगे, लौह चूर्ण, लौह चूर्ण और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की क्रिया करा के इसका समीकरण लिखेंगे। क्या लिखेंगे? समीकरण लिखेंगे। उसके बाद हम पता करेंगे कौन सा विकल्प सही है, कौन सा गलत है। तो लोहे का सूत्र होता है, लोहे के चूर्ण का सूत्र होता है एफ ई, ये हमारा सूत्र है लोहे। लोहे पर किसका क्रिया हो रहा है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र होता है एच सी एल। आपस में क्रिया करता है, ये आपस में क्रिया करता है, डालने पर क्या होता है, यानी क्या बनता है? तो हम देख करके पता लगा सकते हैं। ये लोहा है, फेरिक है, यानी लोहे का चूर्ण है, यानी लोहे का छोटा-छोटा बुरादा है, और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। यानी इसमें देखने से पता चल रहा है क्या करेगा, लोहा हाइड्रोक्लोरिक को एच को विस्थापित कर देगा, एच को क्या कर देगा, विस्थापित कर देगा। यानी एक ऐसी अपक्रिया है, विस्थापन अपक्रिया है। और विस्थापन होकर क्या हो सकता है, तो हाइड्रोजन क्या करेगा, हाइड्रोजन के स्थान पर लोहा आ जाएगा, तो लोहे फेरिक क्लोराइड बनेगा। क्या बनेगा, F E C L three, ferric chloride बनेगा। और हाइड्रोजन क्या कर लेगा, गैस बना लेगा, एच टू गैस बनेगा। इस तरह से हमारा ये रिएक्शन होगा, क्योंकि यह रिएक्शन क्या है, विस्थापन अपक्रिया का सूत्र बन रहा है। विस्थापन अपक्रिया का रिएक्शन यानी क्रिया बन रही, अपक्रिया बन रही है। तो हमारा फेरिक क्लोराइड यहाँ, अब हम समीकरण को बैलेंस करेंगे। यहाँ क्लोरीन तीन है तो यहाँ हम तीन रख देंगे तो क्या होगा, क्लोरीन तीन हो जाएगा, लेकिन हाइड्रोजन हमारा बैलेंस नहीं होगा। और चार से करते हैं तो चार से यहाँ कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, ये चार ये हो जाएगा, लेकिन यहाँ क्लोरीन चार हो जाएगा तो इधर नहीं बैलेंस होगा। इसलिए हम यहाँ से क्या करेंगे, छः से करेंगे, उसके दुगना से, तीन के दुगने से करेंगे, छः कर देंगे। तो छः कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, ये छः यानी तीन यहाँ गुणा कर दें तो हाइड्रोजन क्या होगा, तीन दूनी छः, हाइड्रोजन हमारा ये बैलेंस हो जाएगा। और क्लोरीन क्या है, छः परमाणु है, ये दो से यहाँ गुणा कर दें, यदि यहाँ आगे हम क्या कर दें, दो से मल्टीप्लाई कर दें, गुणा कर दें तो क्या हो जाएगा, तीन दूनी छः हाइड्रोजन हो, क्लोरीन हो जाएगा हो जाएगा, तीन दूनी छः क्लोरीन परमाणु हो जाएगा, तो क्लोरीन बैलेंस हो जाएगा। अब लोहे की क्या है, फेरिक है यानी आयरन है, आयरन यहाँ एक है तो यहाँ दो से गुणा कर दें तो ये आयरन भी हमारा बैलेंस हो जाएगा। तो इस तरह समीकरण हम संतुल, हमारा समीकरण संतुलित भी हो गया। तो इस तरह से ये हमारा समीकरण बनता है। तो इस समीकरण में कौन सा विकल्प सही लग रहा है, ये हम हम एक एक करके चेक करेंगे। हाइड्रोजन गैस बन रही है, हाइड्रोजन गैस बन रही सही है, एवं आयरन क्लोराइड बन रहा है सही है, ये आयरन क्लोराइड बन रहा है, तो पहला विकल्प हमारा सही दिख रहा है। पहला विकल्प क्या दिख रहा है, सही दिख रहा है, तो इसलिए पहला विकल्प इसका उत्तर हो सकता है। अब हम आगे का विकल्प भी चेक करेंगे। अब पहला विकल्प कैसे सही है हमने पता किया। अब विकल्प बी, विकल्प सी और विकल्प डी कैसे गलत है या सही, इसको भी हम चेक करेंगे। क्लोरीन गैस बनती है, क्लोरीन गैस बनती है, ये हो गया क्लोरीन गैस यहाँ हमने बनाया ही नहीं। यदि क्लोरीन गैस बनती, क्लोरीन गैस बन सकती है लेकिन यहाँ बना नहीं है। आयरन हाइड्रोक्साइड, आयरन हाइड्रोक्साइड का सूत्र होता है F E F E O H, F E O H का होल थ्राइस। अब इसमें ऑक्सीजन है ही नहीं है। अब क्रिया के, अब इधर का अब क्रिया का अभिकारक पक्ष कहलाता है। अभिकारक पक्ष में ऑक्सीजन है नहीं, क्लोरीन गैस तो बन सकती है लेकिन ऑक्सीजन है ही नहीं, इसलिए जब इधर ऑक्सीजन नहीं तो इधर ऑक्सीजन नहीं बन सकता, इसलिए दूसरा हमारा क्या है, गलत है। ये दूसरा विकल्प क्या है, गलत है। इसी तरह से हम तीसरे को चेक करेंगे। कोई अभिक्रिया नहीं हो रही है, कोई अभिक्रिया नहीं हो रही है, ऐसा नहीं होगा, अपक्रिया होगी क्योंकि लोहा हाइड्रोजन से ज़्यादा क्रियाशील है, ये लोहा हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है, क्रिया हो रही, इसलिए ये भी गलत है। अगला है आयरन लवण एवं जल बनता है। आयरन लवण तो ये हो गया सही है, ये वाला हिस्सा तो सही है, लेकिन जल बनता है तो जल ऑक्सीजन है ही नहीं तो जल बन नहीं सकता, इसलिए गलत है। इसलिए अंत में हम कह सकते हैं विकल्प ए सही है। विकल्प ए क्या है, ये विकल्प हमारा सही, ये विकल्प पे हम सही का निशान लगाएंगे।